दो सेल्फ गोल कर लिये हैं और इसलिए ये पक्का हो गया है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार अच्छा जरा एक और नारा बुलवाना चाहता हूँ आज कोलाफुर के धरते बरा बोलेंगे अभी मैं पोल रहा था फिर एक बार अब मैं नहीं बोलूँगा आप बोलेंगे फिर एक बार ठीक है गरीबों की सरकार गरीबों की सरकार H.C.S.T.O.B.C. की सरकार विकास को समर्पित सरकार युवा को अवसर देने वाली सरकार महिलाओं को सुविदा देने वाली सरकार शाबाश भाई और भेनो अब तीसरे चरण में बॉल केरियर की जिम्मेदारी कोला पुर्वासियों के पास आने वाली है मुझे विश्वास है आप ऐसा गोल दागेंगे ऐसा गोल दागेंगे कि आगे के स्यारे राउंड भी इंडी अलाइंस वाले चारो खाने चीत रहेंगे क्योंकि ये पूरा देश जानता है जगत भारी कोला पुरी जगत भारी साथियों चुनाओं के पहले ही मैंने कहा था ये चुनाओ विक्सीद भारत के संकल्प का चुनाओ है लेकिन जैसे ही कॉंग्रेस पार्टी और उसके दोस्तों को ये एहसास हुआ कि वो विकास के ट्रेक रेकोर्ड में एंडिये की बराबरी नहीं कर सकते उन्होंने अपनी रणदिती बदल ली इसलिए इंडिये लाइस वालोंने खुलकर देश विरोधी एजंडा और तुस्ती करण के हतकंडों का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है अब कॉंग्रेस का एजंडा है कि वो सरकार में आने के बाद कश्मीर में आर्टिकल 370 वापिस ले आएंगे क्या आप ऐसा करने देंगे अब किसी में हिम्मत है कि मोदी के इस कदम को पीछे हटा सके ये लोग कह रहे हैं कि इनकी सरकार बनी तो ये लोग से एक कानून रद कर देंगे क्या ये देश उनको करने देगा और अगर करने जाएंगे तो उनके हालत क्या होगी उनको पता है क्या अब आप मुझे पताईए जिन लोगों के तीन अंकों में लोग सभा सीड जितने के लाले पड़े हो क्या ये इंडिय अलाइस वाले सरकार के दरवाजे तक भी पहुंच सकते हैं क्या और उनका तो हाल ये है जी वो ऐसी फर्मुला बना रहे है एक साल एक पीम ये फर्मुला निकालने में लगे हैं अगर पांच साल मौका मिले तो पांच प्रदान मंत्री अब इनको इसकी आदद हो गई करणा टका में भी अभी सरकार बनी उनकी पार्टी उनका विजय फर्मुला क्या डाई साल एक मुक्यमंत्री डाई साल के बाद जो डेप्टी सीएम है वो मुक्यमंत्री है खेल खेल रहे इन्होंने चत्तिजग्र में फर्मुला बनाई थी डाई साल एक मुक्यमंत्री दूसरे डाई साल दूसरा मुक्यमंत्री उन्होंने राजस्तान में फर्मुला बनाई थी एक डाई साल एक मुक्यमंत्री दूसरे डाई साल और हुआ क्या यह फॉर्मुला निकालने वाले लोग पाँच साल में पाँच प्रधानमंत्री देश पर ठोपने के सपने देखने वालों को यह देश कभी भी सहन करने वाला नहीं है